नमस्कार, स्वागत है आपका satya hindi के खास कार्यक्रम suniye sach में, जहां पर हम लेकर आते हैं आपके लिए दिन भर की 5 बड़ी खबरों का विश्लेषण। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। लखीमपुर कांड की वीडियो से घिरी सरकार, कार से निकलकर भाग रहे आरोपी। लखीमपुर मामले में priyanka gandhi को पुलिस ने किया गिरफ्तार, केस दर्ज। लखीमपुर कांड में मंत्री का आरोपी बेटा आजाद, कोई गिरफ्तारी नहीं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर सवाल, परिजन अंतिम संस्कार नहीं करने पर अड़े। और लखनऊ में अमृत महोत्सव में पहुंचे पीएम, किसानों की हत्या पर मौन। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी आज की पहली बड़ी खबर से। और लगातार रविवार से lakhimpur kheri, जो उत्तर प्रदेश का जिला है, वो सुर्खियों में बना हुआ है। और आपको बता दें कि रविवार को 8 लोगों की मौत हो गई थी और एक कल पत्रकार की भी मौत हुई, जिसमें कि 4 किसान हैं। और जब से ये मामला पूरा सामने आया है तो इसको लेकर सियासी गहमा-गहमी उत्तर प्रदेश में शुरू है। और जिस तरीके से किसानों को रौंदने की खबर आ रही थी, अब एक दिल दहलाने वाला वीडियो सामने आया है जो कि सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुआ है। और इस वीडियो में आपको बता दें कि इस वीडियो में देखा जा रहा है कि एक महिंद्रा की जीप जो थार है, जिसका नंबर ये बताया जा रहा है कि UP 31 AS 1000, ये इसका नंबर है। और ये जो गाड़ी थी ये रजिस्टर्ड थी ajay mishra यानी कि केंद्रीय गृह मंत्री के नाम पर। अब इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखें तो उसमें साफ दिख रहा है कि शांतिपूर्वक ढंग से किसान बहुत धीरे धीरे अपने चल रहे थे सड़क पर और विरोध कर रहे थे, कोई हल्ला गुल नहीं मचा हुआ था। लेकिन देखा जाता है उस वीडियो में कि पीछे से एक थार जीप आती है और अचानक से कुछ किसान इधर उधर हो जाते हैं। एक किसान उस वीडियो में नजर आ रहा है कि वो बॉनेट पर गिर जाता है और वो जीप आगे चली जाती है। और उसके बाद देखा गया है कि कई किसान घायल और मूर्छित चारों तरफ पड़े हैं। और उसके बाद 2 और एसयूवी उसी रास्ते से गुजर जाती हैं। और आपको बता दें कि दर्जन किसान इसमें ऐसे हैं इस वीडियो में जो कि घायल देखे गए हैं। अब इस वीडियो को काफी शेयर किया गया है। हालांकि satya hindi इसकी पुख्ता ऑथेंटिकेशन आपके लिए नहीं कर सकता है। और कथित रूप से ये जो वीडियो वायरल हुआ है इसके बारे में आपको बता दें कि जो ट्रैक्टर ट्विटर है, जो अपने आप को किसान समर्थक कहता है, उन्होंने इस वीडियो को शेयर किया है। कांग्रेस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इसको ट्वीट किया है। और जो आई विटनेसेस हैं, जो प्रत्यक्षदर्शियों ने अभी तक जो पूरा बताया है कि कैसे किसानों को रौंदा गया, उसमें काफी समानता है जो चीज ये वीडियो में देखी जा रही है। और आपको बता दें कि जो ajay mishra केंद्रीय गृह मंत्री हैं, उनके बेटे आशीष मिश्रा का इसमें नाम आ रहा है कि उनकी वो जीप चला रहे थे, थार जीप, और लेकिन कुछ प्रत्यक्षदर्शियों के कुछ बयान आए हैं जो कि मैं आपसे यहाँ पर साझा करना चाहती हूँ। Lakhimpur kheri के एक किसान है गुरमीत सिंह, तो उन्होंने अपने आंखों देखी बताया है कि आशीष मिश्रा उस वाहन को चला रहे थे और उनके जो नेता हैं जितेंद्र सिंह वर्क, उनको काफी दूर तक गाड़ी ने घसीटा और कुछ किसान कारों के नीचे फंसे हुए थे, लेकिन वाहन नहीं रुका। उसी तरह से दिलबाग सिंह एक और प्रत्यक्षदर्शी हैं, उन्होंने कहा कि मंत्री का जो बेटा है वो पकड़ा जा सकता था, लेकिन उसे पकड़ा नहीं गया और इसीलिए उसमें से, उस गाड़ी में से वो निकला, उसने किसान को गोली मारी और फिर वो फरार हो गया। और इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत में एक वरिष्ठ अधिकारी ने, और उन्होंने कहा कि उनकी आइडेंटिटी नहीं डिस्क्लोज होनी चाहिए, तो उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस को ये इंटरव्यू में इस बात को कहा है कि आशीष मिश्रा को शायद ये अंदेशा नहीं था कि इतनी भारी भीड़ किसानों की मौजूद रहेगी। और लेकिन सवाल ये उठता है कि ये जो वीडियो वायरल हुआ है, इस वीडियो के वायरल होने से लोगों में काफी गुस्सा है और इस चीज से बिल्कुल साफ है कि किसानों की तरफ से शायद ये पहल नहीं की गई है, क्योंकि वो किसान शांतिपूर्वक ढंग से चल रहे थे और जिस तरीके से उस वीडियो में दिखाया गया है कि वो किसानों को गाड़ी आती है और वो गाड़ी किसानों को रौंद देती है। आखिर उन किसानों का क्या कसूर था? वो सिर्फ विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और वो भी ajay mishra टेनी के खिलाफ, क्योंकि ajay mishra कुछ दिनों पहले वो किसानों को एक धमकी देते हुए नजर आए थे। उन्होंने कहा था कि वो किसानों को ठीक कर देंगे और उसके बाद से किसानों में इसको लेकर काफी गुस्सा था। उन्होंने ब्लैक बैज पहनकर उसका विरोध प्रदर्शन किया था। और ajay mishra के जो बेटे हैं आशीष मिश्रा, उन्होंने एक कुश्ती की प्रतियोगिता का आयोजन किया था जिसमें कि केशव प्रसाद मौर्य को बतौर गेस्ट बुलाया गया था और केशव प्रसाद मौर्य उसी फंक्शन के लिए जो उनका जो गांव है पुश्तैनी, वहां जा रहे थे, जिस दौरान ये पूरा हादसा हुआ है। अब किसने किसको मारा, लेकिन फिलहाल इसमें किसानों की मौत हुई है और मौत एक ऐसे समय में हुई है जब किसानों का आंदोलन बिल्कुल उफान पर है, एक ऐसे समय में जब सरकार किसानों से बातचीत नहीं कर रही है और एक लगातार गतिरोध ऑलमोस्ट अब 10 महीने हो गए हैं, लेकिन किसानों और सरकार के बीच का जो गतिरोध है वो बना हुआ है। दिन पर दिन गुस्सा बढ़ता जा रहा है, चुनाव करीब आ गए हैं, किसानों ने ये ठान ली है कि बीजेपी सरकार को अब उन्हें बेदखल करना है। तो एक ऐसे समय में एक ऐसा वीडियो सामने आना वाकई में सरकार को बुरी तरीके से नेल करता है। इसमें सवाल सवाल सरकार पर यहाँ पर खड़े होते हैं कि आखिर ये कथित रूप से जो ये वीडियो वायरल हुआ है और इसमें जो ये गाड़ी बताई जा रही है जिसका नंबर भी मैंने आपसे शेयर किया है, और अगर ये गाड़ी MOS home ajay mishra के नाम पर रजिस्टर्ड थी तो फिर उनसे सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा है? उनका बेटा क्यों आज फरार है और उसे उसकी गिरफ्तारी नहीं हो रही है? तो ये सारे सवाल है। लेकिन जिस तरीके से वीडियो में दिखाया गया है कि किसान शांतिपूर्वक ढंग से चल रहे थे, अचानक वो गाड़ी आती है, किसानों को रौंद देती है, एक किसान बॉनेट पर उछल कर आ जाता है, बाकी किसान बाएं और दाएं लेट जाते हैं। और एक प्रत्यक्षदर्शी ने तो ये भी बोला कि जो थार जीप है जिसका एक वीडियो सामने आया है कि उसके टायर के नीचे दबी हुई एक लाश नजर आ रही है और लोग उसको देख रहे हैं, कुछ गाड़ी से उस जीप से निकलकर बाहर जा रहे हैं। ये जो वीडियो सामने आया है ये पूर्ण रूप से इस बात का संकेत है कि जो भी गाड़ी चला रहा था और जो कॉन्वॉय वहां पर निकला था उन्होंने इस मंशा से ही वहां पर आए थे कि जो भी किसान आएगा वो उसको रौंद डालेंगे। बहरहाल ये वीडियो काफी दिल दहलाने वाला है और आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि आखिर इन किसानों ने क्या कसूर किया है, इन किसानों ने इनका क्या कसूर है कि केवल ये शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे थे और गाड़ी आई और उनको रौंद कर चली गई। इस पर सोचिएगा और अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। मैं आगे चलती हूँ। हमारी दूसरी खबर भी lakhimpur kheri से ही जुड़ी हुई है। प्रियंका गांधी वाड्रा को गिरफ्तार कर लिया है आज यूपी की पुलिस ने और ये जो गिरफ्तारी है ये सुबह लगभग 4:30 बजे हुई है 4 अक्टूबर को, और आईपीसी की तमाम धाराओं को के तहत उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है। सीतापुर का बताया जा रहा है कि एक पीएसी गेस्ट हाउस है जहां पर एक अस्थायी जेल में उन्हें रखा गया है। और आज उसी जेल से प्रियंका गांधी ने, क्योंकि पीएम मोदी अपने 3 दिन के दौरे पर थे और उनका लखनऊ में आगमन होना था, उसी के ठीक पहले प्रियंका गांधी ने एक वीडियो जारी किया और उसमें पूछा उन्होंने कि क्या पीएम मोदी ने इस वीडियो को देखा है जिसमें कि थार जीप किसानों को रौंदती हुई निकल गई है। और उन्होंने कहा है कि इस वीडियो को देखें और बताएं कि गृह मंत्री ajay mishra, यानी कि जो गृह राज्य मंत्री हैं ajay mishra, वो उनका इस्तीफा क्यों ना हो, उनका बेटा क्यों फरार है, उसे गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया है। ये तमाम सवाल प्रियंका गांधी ने पूछे हैं। जिसके बाद राहुल गांधी ने भी ट्वीट करके बोला है कि जिसे आपने हिरासत में रखा है वो डरती नहीं है, सच्ची कांग्रेसी है, हार नहीं मानेगी और सत्याग्रह चलता रहेगा। इस बात को राहुल गांधी ने लिखा है। और जिसके बाद ये बताया जा रहा है कि जब से प्रियंका गांधी को गिरफ्तार किया गया है तो कांग्रेस के जितने भी कार्यकर्ता हैं वो शोर मचा रहे हैं, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि ये कांग्रेस के लिए एक बड़ी खबर है। कांग्रेस अपने स्पेस को ऑक्यूपाई करना चाह रही है। जिस कांग्रेस के लिए कहा गया था कि वो अलग थलग पड़ गई है, तो अब ऐसा लगने लगा है कि प्रियंका गांधी वाड्रा के यूपी आने के बाद और उनकी गिरफ्तारी के बाद सारे कार्यकर्ताओं में एक तरीके से जान फूंक दी है LakhimpurKheri के हादसे ने। लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा से बड़ा सवाल यह है कि क्यों डरती है योगी सरकार, क्यों डरती है वहां की पुलिस? एक महिला है, एक डायनामिक नेता के रूप में वो उभरती हैं, लेकिन पुलिस उनसे क्यों डरती है? और अगर वो LakhimpurKheri जाकर और उन पीड़ित परिवारों से मिलना चाहती हैं तो आखिर उनको जाने की अनुमति क्यों नहीं दी जा रही है? लेकिन बड़ा सवाल जो यहाँ पर बना हुआ है कि आप किसी को डिटेन कर रहे हैं लेकिन वो भी बिना एफआईआर के, कि आपने उनको अरेस्ट कर लिया लेकिन उनके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं है। और जबकि मिनिस्टर का जो बेटा है, जो गृह राज्य मंत्री का जो बेटा है, वो आराम से घूम रहा है, टीवी चैनल से बात कर रहा है। तो ये तमाम सारे बड़े सवाल हैं। लेकिन फिलहाल कांग्रेस की अगर हम बात करें तो जिस कांग्रेस के लिए हम अभी तक एक उसकी छवि ऐसी बन रही थी कि वो पार्टी अलग थलग बन गई है और अपने एक स्पेस के लिए वो लड़ रही है, तो आज ऐसा लग रहा है कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने LakhimpurKheri के हादसे के बाद एक नई जान कांग्रेस में फूंक दी है। लेकिन जो बड़ा सवाल मैंने कहा, एक बार फिर से दोहराऊंगी कि क्या योगी जी प्रियंका गांधी से डरते हैं? क्या यूपी की पुलिस प्रियंका गांधी से डरती है? क्या उनको डर लगता है कि प्रियंका गांधी अगर वहां जाएंगी तो कोई लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी? या फिर उससे भी जो बड़ा सवाल है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अगर प्रियंका गांधी वाड्रा जाकर पीड़ित परिवारों से LakhimpurKheri में मिलेंगी तो हो सकता है कि योगी जी का सिंहासन डोल जाए। इस पर गौर करिएगा और फीडबैक जरूर दीजिएगा। मैं आगे चलती हूँ। तीसरी खबर हमारी फिर से एक बार LakhimpurKheri के हादसे से ही जुड़ी हुई है, लेकिन इस खबर में मैं आपसे बात करना चाहती हूँ केंद्रीय गृह राज्य मंत्री और उनके बेटे आशीष मिश्रा की, यानी कि ajay mishra और उनके बेटे आशीष मिश्रा की यहाँ पर बात करना चाहती हूँ कि रविवार को यह हादसा हुआ था जब 4 किसानों को रौंद दिया गया। उसके बाद सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने वायरल होता है और सब लोग उसको, तमाम लोग सोशल मीडिया पर ट्वीट कर रहे हैं, उसके बारे में सवाल खड़े कर रहे हैं कि ये कैसी तालिबानी सरकार है जो किसानों को रौंद कर चली जाती है। और साफ जिसमें दिख रहा है कि वो जो थार, जिसका गाड़ी का नंबर भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया है, वो गाड़ी किसानों को रौंद देती है और वो गाड़ी गृह राज्य मंत्री ajay mishra के नाम पर रजिस्टर्ड है। तो आखिर रविवार के बाद से आज मंगलवार हो गया, 3 दिन का दिन बीत गया, लेकिन अभी भी ajay mishra का के इस्तीफा की तमाम डिमांड्स के बाद भी ajay mishra से कोई सवाल नहीं पूछे जा रहे हैं। उल्टा ajay mishra क्या कह रहे हैं? ajay mishra ये कह रहे हैं कि आप मेरे बेटे के खिलाफ एक भी सबूत दिखा दीजिए कि वो तिकुनिया गांव में उस दिन मौजूद थे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। तो ये जो अड़ियल रवैया है ajay mishra का, वो इस बात का संकेत है कि उन्हें कहीं ना कहीं इन्हें एक भारी समर्थन बीजेपी का मिला हुआ है और शायद इसीलिए वो इतने दिलेरी से बात कर रहे हैं।
बावजूद इसके कि उनके नाम पर जो गाड़ी है वो उस वीडियो में देखी जा रही है और साफ तौर पर वो वीडियो जो वायरल हुआ है वो शो करता है कि ये गाड़ी ajay mishra की है और ajay mishra की गाड़ी अगर रौंदती हुई वहां पर जा रही है तो लोग उनके इस्तीफे की मांग क्यों नहीं कर रहे हैं। लेकिन बीजेपी इस पर बिल्कुल चुप है। रही बात उनके बेटे की, आशीष मिश्रा की, तो आशीष मिश्रा को पुलिस अरेस्ट नहीं कर रही है। यूपी की पुलिस क्या कहती है? यूपी की जो पुलिस है वो ये कहती है कि भाई वो तो बिजी थी और अभी तक पोस्टमार्टम में, उसके बाद उन्होंने अंत्येष्टि करवाई सारे किसानों की और वो उसमें बिजी थी, इसलिए वो उनको गिरफ्तार नहीं कर पाई है। उल्टा आशीष मिश्रा क्या कहते हैं, वो टीवी चैनल्स को बाइट दे रहे हैं, अपने एक ऑफिस में वो मौजूद हैं, साउंड बाइट्स दे रहे हैं, इंटरव्यूज दे रहे हैं, लेकिन अपनी गलती को वो मानने से इनकार कर रहे हैं। उल्टा वो पूरी सफाई उन्होंने नवभारत टाइम्स के का जो टाइम्स now का जो हिंदी चैनल है उसको उन्होंने इंटरव्यू दिया है बाकायदा, और उसमें कहा है कि एक कुश्ती की प्रतियोगिता के लिए उन्होंने केशव प्रसाद मौर्य को बुलाया था और उनको रिसीव करने के लिए 2-3 गाड़ियां वहां पर गई थी। और रही बात, उन्होंने कहा कि वो अपने गांव में ही थे उस दिन, वो तिकुनिया गए नहीं थे। उन्होंने कहा कि अगर मैं तिकुनिया में उस दिन होता तो मैं यहाँ पर आपको जिंदा नजर नहीं आता। और उन्होंने साथ में ये भी कहा कि उनको झूठे आरोपों में उनको फंसाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि हाल में उनके पिता अभी मंत्री बने हैं, ताकि उनकी छवि को दागदार किया जा सके। तो ये जो एक अड़ियल रवैया पुलिस का नजर आ रहा है, अड़ियल रवैया गृह राज्य मंत्री का नजर आ रहा है, और सबसे अड़ियल नजरिया जो उनके बेटे आशीष मिश्रा का है कि वो आखिर फरार बैठे हैं। और मजे की बात यह है कि इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि अभी तक पुलिस ने उनको कांटेक्ट नहीं किया है और ना ही उनसे सवाल पूछे हैं। तो अगर पुलिस ने आशीष मिश्रा से कोई सवाल नहीं पूछे हैं, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई है, लेकिन पुलिस उनसे कोई सवाल नहीं पूछती, उनको कांटेक्ट नहीं करती, यानी कि क्या पुलिस एक निर्देशन के तहत काम कर रही है? ये निर्देशन उनको कहां से आ रहा है? क्योंकि उनके पिता गृह राज्य मंत्री हैं, तो जाहिर सी बात है कि गृह मंत्रालय उनको निर्देशन दे रहा है। पुलिस डर गई है कि गृह मंत्री के अगर बेटे के खिलाफ कोई एक्शन लेंगे तो उनकी नौकरी चली जाएगी, उन अधिकारियों की नौकरी चली जाएगी। तो ये जो एक अड़ियल रवैया बीजेपी का नजर आ रहा है, योगी सरकार का नजर आ रहा है और पुलिस का नजर आ रहा है, ये एक मिली भगत का संकेत है कि एक मिली भगत के तहत, एक साजिश के तहत, और जो बीजेपी अपनी जिद पर अड़ी हुई है कि ये गलती ajay mishra की नहीं है, ये गलती उनके बेटे आशीष मिश्रा की नहीं है, इस बात का साफ संकेत है कि बीजेपी अपनी गलती बिल्कुल मानने के लिए तैयार यहां पर नहीं है। लेकिन आखिर इस कथित वीडियो को जो ये वायरल हुआ है, इसको देखने के बाद भी क्या आप ajay mishra को माफ कर पाएंगे? क्या आप उनके बेटे आशीष मिश्रा की बातों पर यकीन करेंगे जो वो कहते हैं कि नहीं, मैं तो वहां गांव में था ही नहीं और अगर मैं वहां होता तो वहां जिंदा नहीं बचकर आ सकता था? क्या कहती है नैतिकता? क्या ajay mishra को नैतिक आधार पर आज अपना इस्तीफा नहीं देना चाहिए? क्या उनके बेटे आशीष मिश्रा को अपने आप को सरेंडर नहीं करना चाहिए? क्या पुलिस को उनसे सवाल नहीं पूछे जाने चाहिए? ये सारे प्रश्न आज मैं आपसे कर रही हूं, आपके बीच ये सारे प्रश्न लेकर आ रही हूं। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या सरकार अपनी गलती मानेगी? सरकार का ये अड़ियल रवैया कब तक आप देखेंगे? आखिर ये लोकतंत्र है और सिर के ऊपर से जब पानी निकल जाता है तो अच्छी अच्छी सरकारें, सबसे ताकतवर सरकारें भी पानी की तरह बह जाती हैं। इस पर आपका क्या फीडबैक है जरूर बताइएगा। मैं आगे चलती हूँ। लगातार Lakhimpur kheri पर ही हमारी एक कंटिन्यूअस कवरेज बनी हुई है और हमारी चौथी खबर भी जो ये मृतक किसान के परिवार हैं उनके परिजनों से जुड़ी हुई है। आपने देखा था कि कल किस तरीके से एक सुलह हो गई थी Lakhimpur kheri के प्रशासन में और जो मृतक किसानों के परिवार वाले हैं, क्योंकि वो मान गए थे कि जो मृतक किसान हैं उनके परिवारों को 45 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा, जो घायल हैं उनको 10 लाख रुपए दिए जाएंगे, मृतक परिवार के परिजनों को सरकारी नौकरी दी जाएगी उनके क्वालिफिकेशन के हिसाब से, और एक तरीके से शांति वार्ता कायम हो गई थी। लेकिन आज अगले दिन कुछ किसान के परिवार वालों ने जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट देखी तो उनका मन बदल गया। जैसे कि यहाँ पर आपको बता दें कि दलजीत सिंह एक किसान हैं जो इसमें मारे गए थे इस हादसे में, और उनके घर वालों ने कहा है कि उनको ये शक है कि उनको गोली से मारा गया है और उनकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो ये कहती है कि वो शौक से मरे थे, खून काफी बह चुका था, उनको हैमरेज हुआ और कोई बुलेट इंजरीज नहीं है, यानी कि गोली से उनको नहीं मारा गया, जबकि परिवार वालों का ये कहना है कि नहीं, उन्हें गोली से मारा गया था। अब आपको बता दें, और फिर उन्होंने अब ये कहा है कि एक दूसरी बार उसका पोस्टमार्टम किया जाए और उन्होंने इस बात को लेकर मांग की है और तब तक वो अंत्येष्टि के लिए तैयार नहीं है, यानी कि अंतिम संस्कार वो नहीं करेंगे। SN सबात जो कि एडिशनल DGP हैं यूपी के, उन्होंने कहा है कि जो पुलिस का रवैया है वो हमेशा जो शिकार होता है, जो विक्टिम है उसके साथ रहता है, ना कि जो अक्यूज्ड है। और आपको बता दें कि पुलिस से बार बार ये सवाल किए जा रहे हैं कि आखिर आप जो अक्यूज्ड है ajay mishra, जो अक्यूज्ड है उनके बेटे आशीष मिश्रा, आप उनको गिरफ्तार क्यों नहीं कर रहे हैं। और इन तमाम चीजों के बावजूद लवप्रीत सिंह जो एक 18 साल का जो एक मृतक किसान है, उसके घर वालों ने भी डिमांड किया है कि उनको पोस्टमार्टम की रिपोर्ट की एक कॉपी दी जाए और आशीष मिश्रा के खिलाफ जो एफआईआर दर्ज है उसकी भी कॉपी दी जाए। और उनके पिता ने कहा है कि उनका अंतिम संस्कार तब तक नहीं किया जाएगा जब तक उनके हाथ में पोस्टमार्टम की रिपोर्ट और आशीष मिश्रा के खिलाफ जो एफआईआर दर्ज की गई है वो नहीं दी जाती। और उनके पिताजी ने, लवप्रीत सिंह के पिताजी ने कहा है कि अभी तक जो भी कार्रवाई प्रशासन ने की है वो उससे खुश नहीं है और लवप्रीत का परिवार न्याय की गुहार लगा रहा है और उन्होंने साफ कहा है कि लवप्रीत की मौत इसीलिए हुई है क्योंकि उनको एक लंबे डिस्टेंस तक घसीटा गया और उसके बाद उनके शरीर से काफी खून बहा है। अस्पताल में वो लेकर गए, उन्होंने अपने पिताजी को कॉल किया, लेकिन जब तक उनके पिता वहां पर पहुंचते लवप्रीत की मृत्यु हो गई थी। यानी कि जो मृतक परिवार है किसान के, उन्होंने अब ये मना कर दिया है कि वो उनका अंतिम संस्कार नहीं करेंगे, क्योंकि उनको लग रहा है कि जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है उसको फज किया गया है, उसे टैंपर किया गया है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट सच्चाई बयान नहीं कर रही है। तो कुल मिलाकर पुलिस पर एक बार फिर से संदेह के घेरे में है, उस पर शक किया जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि प्रशासन, पुलिस और राज्य सरकार तीनों की मिली भगत है ताकि किसानों को कटघरे में खड़ा किया जा सके, किसानों की गलती बताई जा सके। लेकिन जिन परिवार वालों के, जो किसान परिवार हैं जिनके लोगों की मौत हुई है, आखिर उन परिवारों को क्लोजर कैसे मिलेगा, उन्हें न्याय कैसे मिलेगा? क्या ये बात योगी जी बता सकते हैं? क्या ये बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बता सकते हैं कि आखिर किसानों का क्या कसूर है? अगर वो अपने हक की लड़ाई एक शांतिपूर्वक विरोध प्रदर्शन के जरिए वो कर रहे थे तो उनका क्या कसूर है? आज उनको मार डाला गया, उनको रौंद दिया गया। ठोक दो की जो ये रणनीति है योगी सरकार की, आखिर ये कब तक चलती रहेगी? क्या इसी रणनीति से यूपी का चुनाव जीता जाएगा? ये सारे बड़े सवाल सबके सामने खड़े हैं कि ये कितनी किसान विरोधी सरकार है जो कि कैमरे पर, माइक पर बड़ी बड़ी बातें करती है कि देखिए हमने किसानों के लिए इतनी इतनी सारी चीजें कर दी, इतनी सारी घोषणाएं कर दी, लेकिन किसानों के प्रति आप रवैया देखिए इस योगी सरकार का, इस मोदी सरकार का, कि किसानों के कितनी विरोधी सरकार है। इससे बड़ा प्रमाण शायद आपको नहीं मिलेगा। आखिर कब तक चलेगा ये अन्याय? इस पर आपकी प्रतिक्रिया चाहिए, जरूर फीडबैक दीजिएगा। मैं आगे चलती हूँ। अब अपनी आखिरी खबर जो कि lakhimpur kheri से ही जुड़ी हुई है, बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 3 दिन के दौरे पर लखनऊ पहुंचे और लखनऊ में उन्होंने एक अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन पर एक कॉन्क्लेव है 3 दिन की, जिसमें कि आज उन्होंने डिजिटली 75,000 लोगों को उनके घर की चाबियां दी और ये घर बनाए गए प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। अर्बन योजना जो थी इनकी शहरों के लिए, जो शहरी विकास के तहत जो घर बनाए गए थे उसके तहत उन्होंने चाबियां आज बांटी थी। और साथ में उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि जो अर्बन प्लानिंग रही है वो हमेशा राजनीति का शिकार रही है और इसके पहले की जो सरकारें थी उन्होंने 18 घर भी नहीं कंस्ट्रक्ट किए, यानी कि 18,000 रुपए में 18 घर भी उन्होंने नहीं बनाए। और जितनी भी पहले की सरकारें थी वो गरीबों के लिए नहीं सोचती थी। और फिर साथ में उन्होंने योगी जी का बखान कर डाला। उन्होंने कहा कि देखिए योगी जी ने 9 लाख घर बना लिए हैं और 14 लाख अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। और ये जो 3 दिन की जो अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन का जो कॉन्क्लेव है, ये आज़ादी के अमृत महोत्सव के सेलिब्रेशन के दौरान है। यानी कि उत्तर प्रदेश के lakhimpur kheri में जहां पर 4 किसानों को बीजेपी के मंत्री के बेटे ने रौंद डाला, उसकी गाड़ी के नीचे उन किसानों को कुचल डाला, वहीं दूसरी तरफ हमारे देश के प्रधानमंत्री आज़ादी का महोत्सव मना रहे हैं और उस महोत्सव में राजनीति की बातें कर रहे हैं कि देखिए किस तरीके से जो पुरानी सरकारें थी वो गरीबों के बारे में नहीं सोचती थी, हम गरीबों के बारे में सोच रहे हैं। अब जरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये बताएं कि इतनी बड़ी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इस समय उत्तर प्रदेश में है, वहां पर वो राजनीति कर रहे हैं, वहां पर वो अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, लेकिन जो किसान मारे गए हैं, एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वहां पर उत्पन्न हो गई है, विपक्षी नेता वहां पर जा नहीं सकते lakhimpur kheri में, और आज यूपी इस समय पूरी सुर्खियों में बना हुआ है lakhimpur kheri की वजह से, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक शब्द भी lakhimpur kheri में मारे गए किसानों के लिए नहीं बोलते। एक भी शब्द उनके मुंह से इस बात को लेकर नहीं निकलता कि वो जो मृतक परिवार हैं किसानों के, उनके कंधे पर एक बार तो नरेंद्र मोदी जी हाथ रखते, एक शब्द उनकी सहानुभूति में बोलते, लेकिन नहीं, नरेंद्र मोदी lakhimpur kheri हादसे के बारे में बिल्कुल मौन थे, बिल्कुल चुप थे। और बात उन्होंने सिर्फ राजनीति की की, बात उन्होंने शहरी विकास की की, ये कहते हुए कि देखिए बीजेपी की सरकार ने इतना विकास किया लेकिन पहले की सरकारों ने विकास नहीं किया है। आखिर इससे शर्मनाक बात और क्या होगी जब पूरे विश्व की निगाहें इस समय lakhimpur kheri पर है। प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका तक को अपने हैशटैग्स में सोशल मीडिया पर टैग किया जा रहा है कि देखिए कितनी किसान विरोधी सरकार है जहां पर लोकतंत्र खत्म हो गया है। ह्यूमन राइट्स कमीशन को यूएन के लेवल पर उनको भी टैग किया गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टैग किया गया है, लेकिन मोदी जी एक शब्द भी lakhimpur kheri में मारे गए किसानों के लिए नहीं बोलते। एक बार फिर से कार्यक्रम अंत करने के पहले मैं मोदी जी से पूछना चाहती हूं कि आखिर ajay mishra जो गृह राज्य मंत्री हैं, उनका इस्तीफा होगा या नहीं होगा? उनके बेटे आशीष मिश्रा कब तक यूं ही सिर्फ टीवी चैनल्स को इंटरव्यू देंगे लेकिन उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाएगा? ये सारे बड़े सवाल हैं और लोगों के लिए ये आंख खोलने का समय है कि देखिए ये कैसी सरकार है, कैसी किसान विरोधी सरकार है और एक ऐसी सरकार जो लोकतंत्र में विश्वास नहीं रखती। suniye sach की 5 बड़ी खबरों में इतना ही। आप मुझे ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा ट्विटर हैंडल है @Neelu317। आप देखते रहिएगा suniye sach और बने रहिएगा satya hindi पर। Thank you so much.
Satya Hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।